नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Kundan और स्वागत करता हूं आपका हमारे इस YouTube channel updates with Kundan में। Friends, IBPS PO mains का एग्ज़ाम जो कि 22 जनवरी को हुआ है, उसी का मैं आज आपको रिव्यू देने वाला हूं। फ्रेंड्स, थोड़ा वीडियो बनाने में लेट हो गया है क्योंकि थोड़ा तबीयत ठीक नहीं था, जिस कारण से मैं वीडियो बना नहीं पाया था। चलिए, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर देंगे और वीडियो पसंद आएगा तो फ्रेंड्स लाइक जरूर करके जाना। तो सबसे पहले बात करते हैं रीजनिंग की। यहाँ पर मैं बेसिकली आपको अपने अटेम्प्ट्स बताऊंगा और किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए थे वो भी बताऊंगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं रीजनिंग की, क्योंकि जैसा कि आपको पता है 45 क्वेश्चंस रीजनिंग में आते हैं और टोटल 60 मिनट्स का ये पेपर होता है। और मैं फ्रेंड्स बता दूं जिनको नहीं पता है, इसमें जो है आपका 15 क्वेश्चंस दो मार्क्स का था और लग पंद्रह क्वेश्चन दो मार्क्स का और तीस क्वेश्चन एक मार्क्स का होता है। पंद्रह क्वेश्चन आपका दो मार्क्स का और तीस क्वेश्चन एक मार्क्स का, टोटल फोर्टी फाइव क्वेश्चन रीजनिंग में पूछे जाते हैं मेंस में। फ्रेंड्स, इसमें कैसे कैसे क्वेश्चन थे, तो यहाँ पे डेटा सफिशिएंसी का क्वेश्चन था फ्रेंड्स। सबसे पहले मुझे डीएस का क्वेश्चन देखने को मिला और दो दो मार्क्स के क्वेश्चंस थे। डेटा सफिशिएंसी के क्वेश्चन दो मार्क्स के थे, जिसमें एक सर्कुलर था, छः लोग थे, सिक्स पर्सन्स थे और तीन लाइन तीन स्टेटमेंट दिया गया था। जैसा कि आपको पता है तीन स्टेटमेंट दिया जाता है डेटा सफिशिएंसी में, दो भी होते हैं लेकिन मेंस में तीन था। और कौन दो कौन दो सेंटेंस से मिला करके आंसर आ जाएगा वो बताना था। डेटा सफिशिएंसी के दो मार्क्स के क्वेश्चन लगभग तीन या चार देखने को मिले, लेकिन मैंने दो बनाए थे, दो दो मार्क्स के। फिर एक पजल देखने को मिला था मुझे जिसमें सात पर्सन्स थे, लीनियर फेसिंग, अपवर्ड फेसिंग था, नॉर्थ फेसिंग था और यहाँ पे एक प्लस वेरिएबल भी था, उनका एज था वेरिएबल, और साथ ही साथ वॉवेल और कॉन्सोनेंट का यहाँ पे कंसेप्ट था। कोई भी दो वॉवेल एक साथ नहीं बैठ सकते, कोई भी दो वॉवेल, कोई भी दो कॉन्सोनेंट एक साथ नहीं बैठ सकते, ये कॉन्सेप्ट था इस पजल में। तो अच्छा पजल था, तीन या चार क्वेश्चन पूछे गए थे इस पजल्स पे, दो दो मार्क्स के क्वेश्चन पूछे गए थे इस पजल्स पे, इस पजल पे दो मार्क्स के क्वेश्चन पूछे गए थे। तो ये डेटा सफिशिएंसी हो गया, एक पजल हो गया आपका। एक आपका दो मार्क्स का पजल आया हुआ था जिसमें कि मिनिमम नौ लोगों को बैठाना था और मैक्सिमम बारह लोग। एक ही पजल था लेकिन काफ़ी टाइम टेकिंग था, चार मिनट लगा मुझे इसको बनाने में, दो मार्क्स लेने में चार मिनट लगभग लग गए थे। फिर एक आपका फ्लैट फ्लोर बेस्ड पजल आया हुआ था जिसमें कि आपका दो फ्लैट था और चार फ्लोर था। इसमें एक फ्लैट में दो लोग थे, यानी कि टोटल सिक्सटीन पर्सन्स थे, टोटल सिक्सटीन पर्सन थे यहाँ पे। और हर एक फ्लोर पे एक कपल रहता है, हर एक फ्लोर पे एक कपल रहता है, टोटल चार कपल थे और बाकी चार फ्लैट्स में यंगर और ब्रद, यंगर ब्रदर और एल्डर ब्रदर दो लोगों का कॉम्बिनेशन था, का मतलब सिबलिंग बैठते हैं, ऐसा था कुछ। तो ये पजल मुझसे नहीं बना, ये दो मार्क्स का पजल था फ्रेंड। एक कोडिंग डिकोडिंग पे भी एक पजल टाइप आया हुआ था, डायरेक्शन था शायद, मैंने वो देखा नहीं अच्छे से तो मैं नहीं बता सकता उसके बारे में। तो और इसमें मैं बता दूं दो सिलॉक्स का क्वेश्चन देखने को लिए मिला था, दो इनइक्वलिटी का क्वेश्चन भी देखने को मिला था। ये कोडेड कोडेड था, ये भी कोडेड, ये भी कोडेड, और ये एक मार्क्स का क्वेश्चन था। फिर एक फ्रेंड्स पजल था जिसमें कि नौ पर्सन्स थे और कैटेगरी बेस्ड पजल था। इसमें एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग, फिर आपका एक था बायोटेक्नोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी का था कुछ। तो इस तरह से तीन इंजीनियरिंग दिया हुआ था, एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग था, ये तीन इंजीनियरिंग था, नौ पर्सन्स थे और कैटेगरी करना था कि कौन पर्सन किस इंजीनियरिंग को करता, और साथ में एक कलर पसंद था शायद उनको, कोई एक कलर, हाँ कलर नौ लोगों को एक एक कलर पसंद था। तो ये उस पर बेस था एक पजल। तो ये काफ़ी सिंपल लगा मुझे, तीन या चार मिनट में ये पजल बन गया था। पांच क्वेश्चंस थे और एक एक मार्क्स का पजल था। तो ओवरऑल रीजनिंग आप देख सकते हैं मॉडरेट टू टफ कह सकता हूँ मैं, क्योंकि थोड़ा लेंदी था। बाकी मिस मिसलेनियस के क्वेश्चन भी थे और आपका लॉजिकल था जो कि मैंने बनाया नहीं। थोड़ा यहाँ पर मैं कहूँगा कि लेंदी था पेपर और क्वांट से मुझे टफ लगा। और इसमें मेरे अटेम्प्ट रहे हैं टोटल एटीन क्वेश्चन, जिसमें कि दो मार्क्स के क्वेश्चन मैंने किए हैं सिक्स और एक मार्क्स का क्वेश्चन किए हैं मैंने ट्वेल्व। तो ये मेरे अटेम्प्ट रहे हैं रीजनिंग में। चलिए क्वांट की बात करते हैं। तो क्वांट की बात करें फ्रेंड्स, तो सबसे पहले मैंने एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन देखा, दो क्वाड्रेटिक इक्वेशन था और इनको मिलाकर एक तीसरा क्वाड्रेटिक इक्वेशन फॉर्म करना था। तो ये मेरे को सिंपल लगा और यहाँ पे एक मार्क्स मुझे मिला, एक मार्क्स का ही क्वेश्चन था, ये सिंपल था। नेक्स्ट आपका नंबर सीरीज का क्वेश्चन था, जिसमें कि दो नंबर सीरीज दिया हुआ था, पहले वाले में मिसिंग, दूसरे वाले में रॉन्ग था। और इस मिसिंग नंबर, इस, इस सीरीज से एक क्वेश्चन और इस सीरीज से एक क्वेश्चन था, दोनों मिलाकर के चार मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया था, दो मार्क्स का इससे, दो मार्क्स का इससे, तो चार मार्क्स यहाँ से आ गए थे फ्रेंड्स। तो काफ़ी ये ईजी लगा मुझे, ये चार मार्क्स ये काफ़ी ईजी था। एक पजल था, एक, एक सॉरी, एक आपका डीआई था, पाई चार्ट बेस, चार लोग इधर चार लोग इधर, यहाँ पच्चीस सौ स्टूडेंट्स थे और यहाँ पे बारह सौ बॉयज़ थे, और आपका थर्टीन हंड्रेड का एक बनाना था, एक ग्राफ अपना टेबल फॉर्म कर लेना था। तो ये भी काफ़ी इजी लगा और ये आई थिंक दो मार्क्स का क्वेश्चन था और एक ईजिली बन रहा था मतलब। और इस पे चार क्वेश्चन पूछे गए थे, two into four, eight marks का यहाँ से मिल गया। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कैसा क्वेश्चन आ रहा है। और डेटा सफिशिएंसी इसमें भी था जो कि दो दो मार्क्स के थे। तो ये नहीं मुझे पता कितना आया था, लेकिन मैंने दो सॉल्व किए थे, दो क्वेश्चन मैंने सॉल्व किए थे डेटा सफिशिएंसी के भी। अर्थमेटिक के चार या पांच क्वेश्चन देखने को मिले, एक एक मार्क्स का क्वेश्चन था अर्थमेटिक का, एक एक मार्क्स का क्वेश्चन चार या पांच देखने को मिले थे। नेक्स्ट आपका मैं बात करूं, एक डीआई था आपका ड्रिफ्ट बेस्ड डीआई, एक टेबल दिया हुआ था, इसमें ड्रिफ्ट इधर था और इधर आपका ड्रिफ्ट था और इधर आपका क्रैश था, क्रैश। तो कुछ पॉइंट मिलते हैं fifty into drift minus twenty into crash, ये पॉइंट का फॉर्मूला दिया हुआ था वहाँ पे, पॉइंट का ये फॉर्मूला दिया हुआ था, fifty into D into twenty into crash, ये पॉइंट का formula. A B C D चार लोग थे, तो ये काफ़ी ईजी था, मतलब प्री लेवल का ये समझिए डी आई था, प्री डी आई मैं बोल सकता हूँ इसको। तो इसमें पाँच क्वेश्चन पूछे गए थे और एक एक मार्क्स का ही क्वेश्चन था ये। तो क्वांट में कहूँगा फ्रेंड सिंपल था, मेरा अटेम्प्ट रहे नाइनटीन और जिसमें कि सेवन क्वेश्चन मैंने वन मार्क्स के किए हैं और ट्वेल्व क्वेश्चन मैंने टू मार्क्स के किए हैं। नेक्स्ट मैं बात करूं इंग्लिश की, तो लास्ट ईयर से इंग्लिश इस बार मुझे थोड़ा सा इजी लगा, लास्ट ईयर से थोड़ा इजी लगा था। इसमें मैं क्या ही बताऊं, इसमें जो है आपका दो आपका आरसी था, दो आरसी थे और आपका क्लोज टेस्ट था एक, पांच क्वेश्चन, दो आरसी, एक क्लोज टेस्ट और पांच क्वेश्चन जो है रीडिंग पे था। मतलब एक पैराग्राफ दिया हुआ था, उसमें पूछा गया था तीन क्वेश्चन कि कौन से तीन क्वेश्चन, कौन से क्वेश्चन का रिप्लाई इस पैसेज से मिल सकता है, ऐसा क्वेश्चन आया हुआ था। ये एक एक मार्क्स का क्वेश्चन था, सारे क्वेश्चन एक एक मार्क्स के, बस पांच क्वेश्चन जो इंग्लिश में होते हैं वो दो मार्क्स के थे। उसमें था क्या कि एक लाइन दिया हुआ था, उसमें पूछा गया था कि कौन से ऑप्शन का मीनिंग जो है इस लाइन के सेम बता रहा है, इस लाइन से सेम है कौन से ऑप्शन। तो ये दो मार्क्स का क्वेश्चन मैंने पांचों बनाया था। टोटल अटेम्प्ट की बात करूं तो मैंने थर्टी अटेम्प्ट किया इंग्लिश में, जिसमें कि दो मार्क्स के मैंने पांच क्वेश्चन किए हैं और एक मार्क्स के मैंने पच्चीस क्वेश्चन किए हैं। टोटल थर्टी फाइव मार्क्स का मैंने इंग्लिश में अटेम्प्ट करा है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स जीए की। तो जीए मेरा बहुत ही ख़राब हो गया, मैंने थर्टी अटेम्प्ट किया है जीए में और बहुत सारे तुक्के लगाए हैं, तो इसका मैं कुछ बता नहीं सकता हूँ। तुक्का बहुत लगा दिया मैंने, क्योंकि मैंने दिसंबर अच्छे से नहीं पढ़ा था, दिसंबर का ही करंट अफेयर्स उन लोगों ने दे रखा था। तो जीए की बात ना करें तो अच्छा है, क्योंकि दिसंबर से ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे, वो भी डीप में, डीप जीए पूछा गया था। रिव्यू आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि कैसे कैसे क्वेश्चन था, बहुत लेंदी क्वेश्चन, मतलब बहुत डीप क्वेश्चन था, जितना मतलब याद रखना मुश्किल है। सारा क्वेश्चन जो है as per news paper report से पूछा गया था और सारा क्वेश्चन दिसंबर से ही, लगभग ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन दिसंबर से था एंड फाइव टू टेन क्वेश्चन इधर अगस्त और आपका सितंबर से था, नव अक्टूबर से था, नवंबर से था। बाकी दो चार क्वेश्चन स्टैटिक के भी पार्ट देखने को मिले थे। नेक्स्ट मैं बात करूं लेटर का, तो लेटर मैंने 150 एग्जैक्ट में लिखा था, 150 वर्ड में। एडिटर को लेटर लिखना था जिसमें कि बताना था कि आपका मॉन्यूमेंट्स और मॉन्यूमेंट्स को रिस्टोरेशन करने के लिए, रिस्टोरेशन करना ज़रूरी है, उनका केयर करना ज़रूरी है, उस टाइप से बताना था, मेंटेनेंस करना ज़रूरी है। तो मैंने ये लेटर लिखा था। और यह का आपका एसे जो मैंने लिखा था, मैं बता दूं, एसे मैंने impact of ऑयल प्राइसेस लिखा था। इस पर मैंने ऐसे लिखा था टोटल 170 वर्ड्स में, क्योंकि 220 250 लिखना था, लेकिन मेरे, मैंने पहुंच नहीं पाया वहाँ तक, क्योंकि कीबोर्ड में इशू था थोड़ा, और मैं मैंने बताया भी, लेकिन वो लोग माने तब ना। तो 170 वर्ड्स में मैंने ऐसे लिखा था, थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था लिखने में। चलिए देखते हैं क्या रिजल्ट रहता है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट. आपने कितना अटेम्प्ट किया फ्रेंड्स, जरूर अपना अटेम्प्ट शेयर करना। मेरा टोटल अटेम्प्ट 97 है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना अटेम्प्ट जरूर शेयर करना, और चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाना फ्रेंड्स। मिलते हैं।